हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका विजन के monthly magazine की सीरीज़ में। यह Lecture 8 है और हम लोग इसमें आईआर के सेक्शन को कवर कर रहे हैं। इसके पहले हम लोगों ने Government Schemes का जो सेक्शन है उसको कर लिया है कवर और polity का सेक्शन को भी कवर कर लिया है। तो आईआर के सेक्शन में हम लोगों ने चार टॉपिक्स को ऑलरेडी डिस्कस किया है और लास्ट वीडियो में जो हम लोगों ने टॉपिक देखा था वो है गिलगित बल्तिस्तान इशू। ठीक है, तो यहाँ तक डिटेल में देख लिया था। अब इस वीडियो में हम लोग Non-Aligned Movement को कवर करेंगे और इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये जो ती, तीन टॉपिक बचेंगे that is six seven and eight इसको देख लेंगे। और ये तीनों टॉपिक को हम लोगों ने ऑलरेडी कवर किया हुआ है पहले भी, क्योंकि News एनालिसिस के वीडियो में हम लोग इस, इस तरह के टॉपिक्स को कवर करते आए हैं, तो उस वो, वहाँ के अगर जिन लोगों ने देखा होगा उनको ज़्यादा समझने में परेशानी नहीं आएगी। तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग लास्ट वीडियो में जो, जो भी क्वेश्चन, क्वेश्चन था उसको एक बार डिस्कस करेंगे और वीडियो के एंड में मैं आपको थोड़े बहुत और भी डिटेल्स दूंगा रिगार्डिंग विजन का जो सप्लीमेंट्री मैगजीन अभी आया है प्रेजेंटली, जो कि मार्च से लेकर मई तक का कवर कर रहा है, उससे रिगार्डिंग मैं आपको थोड़ा बहुत डिटेल्स दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चन था उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन है कंसीडर the following statements और दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट है the Gilgit Baltistan region comes under the union territory of Jammu and Kashmir. ठीक है, तो यहाँ पे union territory of Jammu and Kashmir बताया गया है और जो यह इस हिसाब से यह जो स्टेटमेंट है बिल्कुल गलत है। तो कैसे गलत है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे यह जो गिलगित बल्तिस्तान रीजन है यह union territory of Jammu and Kashmir के अंदर नहीं बल्कि लद्दाख के अंदर आता है। तो पहले अगर ये मतलब जो हम लोग जानते हैं कि पिछले साल ही अगस्त 2019 में यह जो है जम्मू एंड कश्मीर स्टेट था और स्टेट को फिर आर्टिकल 370 के खत्म होने के कारण जम्मू एंड कश्मीर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। एक हो गया union territory Jammu and Kashmir का जिसमें लेजिस्लेचर है, इसके अलावा जो सेकंड पार्ट है वह है यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख जिसमें लेजिस्लेचर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे इस हिसाब से यहाँ पे देख रहे हैं कि पहला जो स्टेटमेंट है गलत हो गया, क्योंकि पहले ये state of Jammu and Kashmir का पार्ट हुआ करता था, पर अभी बाद में जब चेंजेस आए हैं तो इस हिसाब से यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के अंदर में आ जाता है। और ये मैंने बहुत इंफेसिस करके और इवन आपको ग्राफ के जो सॉरी मैप के थ्रू बताया हुआ है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे हमारा गलत हो गया। ठीक है, तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो नेक्स्ट स्टेटमेंट है हमारा as per the Gilgit Baltistan order 2018 the Gilgit Baltistan region was incorporated as Pakistan fifth province. ठीक है, तो ये भी मैंने आपको मैप के थ्रू पाकिस्तान का मैप दिखाया था, उसमें बताया था कि चार प्रोविंस एग्जिस्ट करते हैं और पांचवा प्रोविंस के तौर पे यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान को इस ऑर्डर के थ्रू इनकॉर्पोरेट किया गया था। तो आपका कमेंट सेक्शन में काम क्या होगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि पाकिस्तान के जो चार प्रोविंस का नाम है क्या है। ठीक है, अब यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, सेकंड स्टेटमेंट सही हो गया। तो इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन होगा that is B two only, इसका आंसर हो जाएगा। और जो लोगों ने कमेंट सेक्शन में टू ओनली आंसर दिया है उनका आंसर जो है बिल्कुल सही है। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को वीडियो में जो हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Non-Aligned Movement, that is NAM. तो नाम का मतलब क्या होता है, नाम का मतलब यहाँ पे देख सकते हैं Non-Aligned Movement होता है। अब यहाँ पे Non-Aligned Movement के बारे में थोड़ा पढ़ने के पहले हमें जानकारी होनी चाहिए कि कॉन्टेक्स्ट क्या है और बैकग्राउंड क्या है जिस कारण से हमें ये टॉपिक को पढ़ना पड़ रहा है।
तो अभी प्रेजेंटली हुआ क्या है, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया है, एक ऑनलाइन सबमिट हुआ NON-ALIGNED MOVEMENT का, NON-ALIGNED MOVEMENT contact group का 2020 का। अब यह जो ऑनलाइन सबमिट हुआ इसमें जो इन्होंने पार्टिसिपेशन की दिया है या इसलिए किया है क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जितनी भी कंट्रीज़ है वर्ल्ड में वो सारी कंट्रीज़ कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक से एक तरह से जूझ रही हैं। तो इसी चीज़ के लिए सॉलिडारिटी दिखाने के लिए यह जो है एक यह जो सबमिट हुआ इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। अब अगर, अगर आपको ध्यान में होगा तो इसके पहले जितने भी नाम के सबमिट हुए, दो सबमिट हुए थे, उसमें हमारे प्रधानमंत्री ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, पर इसमें इस वाले जो ऑनलाइन सबमिट है इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया है। तो इस कारण से यह जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके बारे में जानकारी हमें होनी चाहिए और इस यह prelims पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए अब हम लोगों ने बेसिक तो देख लिया कॉन्टेक्स्ट क्या है, और अब हम लोग आगे देखते हैं कि और भी चीज़ें क्या इस चीज़ से जो सबमिट हुआ है इससे रिलेटेड क्या क्या इन्फॉर्मेशन है हमारे पास। तो आगे यहाँ पे मोर ऑन News देख सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़, यह जो ऑनलाइन सबमिट हुआ है इसका थीम क्या था, तो इसका थीम आप देख सकते हैं यहाँ पे यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन। तो चूंकि पैंडेमिक हम लोग झेल रहे हैं तो उसी, उसी के कारण इसका जो थीम है यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन रखा गया है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो यह जो सबमिट है इसका एम क्या था, तो इसका एम ऑब्वियसली हम लोग कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को फेस करने के लिए ही यहाँ पे इवन आप थीम से इसको गेस कर सकते हैं कि उसको फेस करने के लिए बनाया गया है। तो यहाँ पे इंटरनेशनल सॉलिडारिटी को एक तरह से बनाने के लिए और प्रमोट करने के लिए ही यह इसका यह जो सबमिट है इसका एक तरह से ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। और ऑब्वियसली यहाँ पे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को फेस करना है और फाइट करना है। तो यहाँ पे ये जो थीम है, थीम आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है और वन डे एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे होस्ट के बारे में बताया गया है कि होस्ट कौन है अभी प्रेजेंटली। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस समिट के होस्ट कौन थे, तो president of Republic of Azerbaijan, ठीक है। अब यहाँ पे यही है करंट चेयरमैन भी है नाम ग्रुपिंग है। तो 2019 में जो अजरबैजान में जो समिट हुआ था प्रॉपर वाला, अ, इस, इसका नाम का, तो उसमें भी अगर आप देखिएगा तो उस टाइम पे भी होस्ट अजरबैजान ही था, ठीक है। तो ये भी ध्यान में आपको रखना है। आगे बढ़ते हैं, तो जितने भी नाम लीडर्स इस, इसमें मिले थे तो उन्होंने अनाउंस किया कि वो एक टास्क फोर्स का क्रिएशन करेंगे जिसका काम क्या होगा, तो वह एक कॉमन डेटाबेस को बनाने का काम करेगा। और उस कॉमन डेटाबेस में क्या होने वाला है, तो जो भी मेंबर कंट्रीज़ के रिक्वायरमेंट्स होंगे उसको वो आइडेंटिफाई करके इस कॉमन डेटाबेस में डालेंगे। कॉमन डेटाबेस में क्या क्या हो जाएगा जो आइडेंटिफाई करने वाले होगी चीज़, तो देख सकते हैं कि बेसिक मेडिकल, सोशल और ह्यूमैनिटेरियन नीड्स जो रहेंगे मेंबर कंट्रीज़ के, उसको यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड करने की बात कही है। और यह जो भी नीड्स होंगे ऑब्वियसली ये कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को फाइट करने के लिए ही इस्तेमाल होने वाला है। तो आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि जो कॉमन डेटाबेस है उसका फॉर्मेशन क्यों किया जा रहा है और साथ के साथ यहाँ टास्क फोर्स का क्रिएशन क्यों किया जा रहा है। तो अब हम लोगों ने बेसिक तो देख लिया नाम के बारे में और हम लोगों ने जो बेसिक News है और बैकग्राउंड है उसको भी एक तरह से कवर कर लिया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और थोड़ा नाम के बारे में जानते हैं क्योंकि उसके बेसिक्स के बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं, ठीक है। तो इमेज से रिलेटेड मैं थोड़ा बहुत आपको और भी इंफॉर्मेशन देता हूँ। तो ये जो मैप है इसको समझना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे आपका पूरा नाम का जो वो है बे-, बेस बन जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ थोड़ा सा आपके, आपको मैं हल्का सा हिस्ट्री बताता हूँ क्योंकि उसको हम लोग काफ़ी ज़्यादा डिटेल में आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पे हिस्ट्री आप जान सकते हैं कि जो NON-ALIGNED MOVEMENT है इसका यह एक तरह का फोरम है जिसका फॉर्मेशन हुआ था कोल्ड वॉर के टाइम पे। कोल्ड वॉर किन के बीच चल रहा था? तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच में चल रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा सोवियत यूनियन रशिया के बीच में नहीं चल रहा था। रशिया सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन जब नाइनटीन नाइंटीज़ में हुआ तो उसके बाद रशिया का फॉर्मेशन हुआ था। तो ये आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। तो कोल्ड वॉर चल रहा था यूएसए और सोवियत यूनियन के बीच में। तो उस टाइम पे क्या हुआ कि बहुत सारे ऐसे कंट्रीज थे जो इन दोनों पावर ब्लॉक्स के पास अलाइन नहीं होना चाहते थे, तो उन लोगों ने मिलकर NON-ALIGNED MOVEMENT का फॉर्मेशन किया, यह फोरम का फॉर्मेशन किया। और इसी फोरम में क्या हुआ तो जो भी मेंबर नहीं बनना चाहते थे वो इसका पार्ट बन गए थे, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप जो इंपॉर्टेंट चीज़ जो ध्यान में रख सकते हो वो पहली चीज़, यहाँ पे डार्क ब्लू कलर में जितने भी कंट्रीज हैं वो इसके मेंबर स्टेट हैं, नाम के मेंबर स्टेट्स हैं या नाम के मेंबर कंट्रीज हैं। और यहाँ पे आप जो लाइट ब्लू कलर में देख रहे हो ये जितने भी कंट्रीज हैं यह कंट्रीज जो हैं यह सिर्फ इसके ऑब्जर्वर हैं, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पे ग्रे कलर में जितने भी कंट्रीज हैं, जैसे यहाँ पे आप यूनाइटेड स्टेट्स देख सकते हो, यहाँ कनाडा है, ठीक है, ये रशिया हो गया, और यहाँ पे बहुत सारा पार्ट आप you, you, Europe, European union का देख सकते हो या यूरोप का देख सकते हो, ठीक है। तो इसका आप देख सकते हैं ये लोग जो हैं ग्रे कलर में हैं, तो ऑब्वियसली ये पार्ट नहीं है। इसके अलावा आप यहाँ पे ये भी देख सकते हो कि ऑस्ट्रेलिया भी पार्ट नहीं है और इवन न्यूजीलैंड भी पार्ट नहीं है इसका, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आप जिसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, क्या नॉर्थ कोरिया जो है वो इसका मेंबर स्टेट है? तो हाँ, नॉर्थ कोरिया यहाँ पे मेंबर स्टेट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू कलर में है, डार्क ब्लू कलर। और इसके अलावा साउथ कोरिया देख सकते हैं नहीं है मेंबर स्टेट, और इसके अलावा यहाँ पे जापान भी नहीं है। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ये मैप को गौर से अगर आप देखोगे तो खुद ब खुद रियलाइज हो जाएगा। और इन्हीं छोटी-छोटी चीज़ों को देखकर जो एग्जामिनर है वो क्वेश्चन बनाते हैं और उस टाइम पे हम लोगों का स्ट्राइक नहीं करता, तो जिस कारण से हम लोग इस ऑब्वियसली क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाते हैं। तो इसी तरह का थोड़ा मतलब ऑब्वियसली जब भी आप मैप देखें तो छोटी-छोटी चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखें। तो यहाँ पे मैप से हम लोगों ने सारी चीज़ें देख ली। यूरोप के देख रहे हैं कि यूरोप के बहुत सारे पार्ट जो हैं वो ऑब्वियसली इस कंट्री जो हैं वो इसके पार्ट नहीं है NON-ALIGNED MOVEMENT के, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए अब हम लोग इसका जो, मतलब, इसका जो हिस्ट्री है और इसका जो फॉर्मेशन है उससे रिलेटेड थोड़ा डिस्कशन करते हैं। तो अब हम लोग NON-ALIGNED MOVEMENT के बारे में थोड़ा डिटेल्स देख लेंगे और मेरे ख्याल से आप यहाँ से एक बार देख लोगे तो फिर आपको और भी ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये विकीपीडिया के पेज से मैंने PDF बनाया हुआ है, तो उसके ऊपर में आप देख सकते हैं, उसी से रिगार्डिंग हम लोग पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि विजन के डॉक्यूमेंट में नहीं था, विजन के डॉक्यूमेंट में भी छो-, छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, पर यहाँ पे हमारे पास और भी ज़्यादा एक्स्ट्रा डिटेल्स है, इसलिए मैं आपको यहाँ से बता रहा हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं NON-ALIGNED MOVEMENT के बारे में कि यह क्या है, नाम क्या है। तो नाम एक फोरम है जिसमें वन ट्वेंटी डेवलपिंग स्टेट्स एक तरह से पार्ट लेते हैं, ठीक है। और एक तरह से इनका मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया हुआ है कि जो भी मेजर पावर ब्लॉक बने थे कोल्ड वॉर के एरा में, वहाँ पे इन लोग अलाइनमेंट शो नहीं करते हैं या फिर उसके अगेंस्ट भी हैं। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं, अ, ये पार्ट आ गया। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि यूनाइटेड नेशन के बाद, यूनाइटेड नेशन के बाद यह सबसे बड़ा लार्जेस्ट ग्रुपिंग है स्टेट्स का वर्ल्ड वाइड। तो यहाँ पे आपको कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि यूनाइटेड नेशन में कितने मेंबर्स हैं अभी प्रेजेंटली, ठीक है। अब यहाँ पे आपको मेरे ख्याल से ये इसको बताने में ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी क्योंकि न्यूज़ एनालिसिस में हम लोगों ने ऑलरेडी इसको कवर किया है, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ही इंडिया जो है वो नॉन परमानेंट मेंबर बना है यूनाइटेड नेशन का, ठीक है। तो इसलिए आपको इस यह चीज़ जो है पता होनी चाहिए कि मेंबर कंट्रीज कितने हैं।
तो अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि 1955 में बांगदंग कॉन्फ्रेंस हुआ था, तो उसी में NON-ALIGNED MOVEMENT की एक तरह से नींव रखी गई थी, एक तरह से जो भी प्रिंसिपल्स हैं उसका यहाँ पे डिसीजन हुआ था। अब यहाँ पे जो भी प्रिंसिपल्स बने थे उसके बेसिस पे ही 1961 में इसका जो है एस्टैब्लिशमेंट हुआ, कहाँ पे, तो बेलग्रेड सर्बिया युगोस्लाविया में, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह जो नाम NON-ALIGNED MOVEMENT है, यह जो बना है, तो यहाँ पे इसमें किसके किसका एक तरह से कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है, किसके इनिशिएटिव पे यह बना है, तो ये भी जानना जरूरी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Indian prime minister Jawaharlal Nehru involve थे, घानानियन प्रेसिडेंट यहाँ पे क्वामे नक्रूमा, नक्रूमा एक तरह से यहाँ पे इन्वॉल्व थे। इसके अलावा इंडोनेशियन प्रेसिडेंट सुकर्णो भी थे, Egyptian president Gamal Abdel Nasser और युगोस्लाविया के, युगोस्लाव के जो प्रेसिडेंट उस समय हुआ करते थे जोसेफ ब्रोज टीटो, तो इनका इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा था। और यहाँ पे तीन लोगों का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा माना जाता है। इवन अगर आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो उसमें भी इनका आपको ट्रायो का नाम मिल जाएगा, तो वो है जवाहरलाल नेहरू। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे कि प्रेसिडेंट थे इजिप्ट के जिनका नाम है नासिर, ठीक है, और यहाँ पे युगोस्लाव के प्रेसिडेंट टीटो, तो इनका आपको फोटो वगैरह भी मिल जाएगा एनसीईआरटी में। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं यह जो टर्म NON-ALIGNED MOVEMENT है यह पहली बार अपेयर कब हुआ था, तो फिफ्थ कॉन्फ्रेंस हुआ था 1976 में, तब जाके यह NON-ALIGNED MOVEMENT जो टर्म आया है एक तरह से अपेयर हुआ था। ये भी आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। और यहाँ पे वही है कि जो भी पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज थे उन्होंने इसको डिनोट किया था as members of the movement, तो ये भी आ गया बात। अब यहाँ पे मेंबरशिप से रिलेटेड आप छोटा सा पॉइंट यहाँ पे देख लो कि टोटल मेंबर्स कितने हैं इसमें, तो 120 मेंबर्स हैं, 17 स्टेट जो है वो ऑब्जर्वर हैं और 10 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी इसके पार्ट हैं, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं इसको। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो हमें एक्स्ट्रा डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है वह यह है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है, NAM ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो पर्पस है इसको किसने, किन्होंने यहाँ पे इसका पर्पस एक तरह से डिसाइड किया या एनुमरेट किया, तो इनका नाम है फिदेल कास्ट्रो। और इन्होंने ये अपने हवा, हवाना के जो डिक्लेरेशन था जो 1979 में हुआ उसमें इन्होंने बताया कि इसका जो पर्पस रहेगा वह इंश्योर करना रहेगा नेशनल इंडिपेंडेंस, सोवरेनिटी, इसके अलावा territorial integrity, security of non aligned countries. और यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि किस चीज़ में, तो obviously in their struggle against imperialism, colonialism, neo colonialism, racism and all forms of foreign aggression, occupation, domination, interference of hegemony as well as against great power and power, bloc politics. तो यहाँ पे सिंपल सा इनका अगर आप देखोगे तो इसको आप अगर एक तरह से इकट्ठा करके अगर आप पढ़ोगे तो सिंपल सी चीज़ है कि ब्लॉक्स का पार्ट नहीं बनना, ठीक है, और इसके अलावा अपनी इंडिपेंडेंस और सोवरेनिटी को एक तरह से मेंटेन करके रखना। तो आगे हम लोग इसके बारे में भी और भी ज़्यादा डिटेल में देखेंगे जो विजन के डॉक्यूमेंट में दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप फिदेल कास्ट्रो का जो एक तरह से इन्होंने डिसाइड किया था इस ऑर्गेनाइजेशन का पर्पस। अब थोड़ा बेसिक डिटेल्स यहाँ पे डेमोग्राफी से रिलेटेड देख लेते हैं। तो यहाँ पे NON-ALIGNED MOVEMENT अगर आप देखिएगा तो two thirds of the United Nation members को एक तरह से रिप्रेजेंट करता है और साथ के साथ 55% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन को एक तरह से रिप्रेजेंट करने का काम भी यही करता है। तो आप देख सकते हैं कि 55% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन एक तरह से आप कह सकते हो कि पार्ट नहीं है किसी भी ब्लॉक का, इनडायरेक्टली आप ऐसा बोल सकते हो। तो यहाँ आप आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि मेंबरशिप जो है वो मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेटेड है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, जो कि डेवलपिंग कंट्रीज के पार्ट हैं। तो यहाँ पे आप एक चीज़ समझ सकते हैं, पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज ही इसके पार्ट हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे डेवलप्ड नेशंस भी इसके पार्ट बने हैं बाद में। तो ये भी आ गया पॉइंट। अब आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे एक्स्ट्रा डिटेल ये दिया हुआ है कि बहुत सारे ऐसी कंट्रीज़ हैं जो अभी मेंबर हैं NON-ALIGNED MOVEMENT के, तो यहाँ पे वो इनिशियली उन्होंने सुपर पावर्स के साथ काफ़ी ज़्यादा क्लोज रिलेशन दिखाया था। जैसे आप देख सकते हैं, अ, PRC that is People Republic of China का यहाँ पे एग्जांपल आ सकता है बहुत अच्छे तरीके से। पर वही है कि इनका क्लोज रिलेशन होने के बाद भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कोहेशन को मेंटेन करके रखा था थ्रू आउट द कोल्ड वॉर, और एक तरह से जो भी एक तरह का उनका मल्टीलेटरल टाइज है उसको कनेक्शन को एक तरह से बहुत अच्छे तरीके से स्ट्रॉन्ग करके रखा था और यूनिटी बनाए रखा था developing nation of the world के बीच में। और यहाँ पे देख सकते हैं स्पेशली यहाँ पे ग्लोबल साउथ जो थे उनका मतलब उनके बीच में यूनिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुआ करता था। तो यहाँ पे हम लोगों ने बेसिक सारे देख लिए, जो मतलब इतना ही पार्ट हमें पढ़ना है। यहाँ पे विकीपीडिया वाला जो PDF है उससे बहुत ज़्यादा डिटेल दिया हुआ है आपको विकीपीडिया के PDF में, तो उतना देखना नहीं है क्योंकि बेसिक डिटेल्स आपको थोड़ा पता होना चाहिए। तो अब हम लोग, अ, विजन के डॉक्यूमेंट पे सीधा शिफ्ट करते हैं। तो ये मैप मैंने आपको ऑलरेडी अच्छी तरीके से दिखा दिया था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ वही सारी डिटेल्स दी हैं जो हम लोगों ने अभी विकीपीडिया के पेज से ऑलरेडी कवर कर लिया है। तो इसका फॉर्मेशन कोल्ड वॉर के टाइम पे हुआ था और यहाँ पे जितने भी कंट्रीज थे वो फॉर्मली अलाइन नहीं हुए थे यूनाइटेड स्टेट्स या सोवियत यूनियन के साथ में, और यहाँ पे एक तरह से वो इंडिपेंडेंट या न्यूट्रल रहा करते थे। इसका ओरिजिन माना जाता है बांगदोंग इंडोनेशिया 1955 में जो कॉन्फ्रेंस हुआ था उसमें एशिया अफ्रीका कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसमें एक तरह से माना जाता है कि इसकी नींव रखी गई थी। और इसका जो नाम का पहला कॉन्फ्रेंस है, पहला हुआ था बेलग्रेड कॉन्फ्रेंस, और यह 1961 में हुआ था। इस, और इस टाइम पे किन के लीडरशिप में हुआ था ये भी हम लोगों ने देख लिया। तो लीडरशिप था इंडिया, यूगोस्लाविया, इजिप्ट, घाना और इंडोनेशिया, ठीक है। तो यहाँ पे एस्टैब्लिशमेंट आप 1961 याद रखना। मेंबर कंट्रीज भी हम लोगों ने देख लिया था कि 120 मेंबर कंट्रीज हैं, जिसमें 53 कंट्रीज जो हैं अफ्रीका के हैं, 39 एशिया के, 29 लैटिन अमेरिका और कैरिबियन के, दो हैं यूरोप से भी। यूरोप से कौन-कौन है तो बेलारूस हैं और अजरबैजान है। तो यह ध्यान में रखिएगा, सिर्फ दो ही हैं इसलिए यह क्वेश्चन बन सकता है। आगे यहाँ पे देख सकते हैं हम लोगों ने ये पहले देख लिया है कि 17 कंट्रीज हैं यहाँ पे जो कि ऑब्जर्वर हैं और 10 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि नाम के ऑब्जर्वर हैं। तो ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है। आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं यहाँ पे की प्रिंसिपल्स। तो मैंने आपको पर्पस तो ऑलरेडी बता दिया है जो फिडेल कास्ट्रो के द्वारा बताया गया था। अब आगे यहाँ पे की प्रिंसिपल्स आखिर नाम के क्या हैं, तो जो पॉलिसी है NON-ALIGNMENT का, यह बेसिकली बेस्ड है जो पांच प्रिंसिपल्स हैं पंचशील के, ठीक है। तो पंचशील का जो प्रिंसिपल है उसी के ऊपर में यहाँ पे बेस्ड है, तो वो प्रिंसिपल्स आपको थोड़ा ध्यान में होना चाहिए, ठीक है। तो पांचों प्रिंसिपल्स क्या है पंचशील के, और अभी प्रेजेंट, अ, सिनेरियो में पंच, जो पंचशील के प्रिंसिपल्स हैं ये आपको याद भी होना चाहिए, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि इंडिया और चाइना का जो स्टैंड ऑफ चल रहा है, इस कारण से यह जो एक प्रिंसिपल है यह हम लोगों ने चाइना के साथ रिलेशनशिप बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया था, ठीक है। तो पांच प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं, तो पहला है mutual respect for each others territory, territorial integrity and sovereignty. तो ऑब्वियसली एक दूसरे का जो अब टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, that is उनका जो बॉर्डर्स है उनका वो, अ, उसको रिस्पेक्ट करना और साथ के साथ, अ, सॉवरेनिटी को मेंटेन करना, मतलब ऑब्वियसली किसी और के ऊपर में प्रभुत्व नहीं दिखाना, ठीक है। तो ये हो गया पहला हो गया म्यूचुअल रिस्पेक्ट। दूसरा है non interference in each others military and internal affairs. तो जो भी इंटरनल अफेयर्स किसी के कंट्री होते हैं उसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं दिखाना। नो, अ, म्यूचुअल नॉन एग्रेशन, मतलब एक दूसरे की तरफ ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होना।
इसके अलावा equality and mutual benefit, obviously एक दूसरे को इक्वल लेवल पे ट्रीट करना और दूसरों का एक दूसरे का फ़ायदा करवाना। और आखिरी आखिरी यहाँ पे देख सकते हैं peaceful coexistence and economic cooperation. तो यहाँ पे इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑब्वियसली ट्रेड के थ्रू हो सकता है और पीसफुल को एग्जिस्टेंस मतलब एक दूसरे को भड़काना नहीं और एक दूसरे को एक दूसरे के ऊपर अटैक नहीं करना, ठीक है। तो ये सारी पॉइंट्स हमने हम लोग देख लिया यहाँ पे की प्रिंसिपल्स क्या हैं नाम के, और ये प्रिंसिपल्स ऑफ पंचशील के ऊपर में ही बेस्ड हैं। तो ये भी हमारा कवर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की नाम का रिलेवेंस क्या है इंडिया के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रेजेंट सिनेरियो में अगर आप देखिएगा तो हमारे प्रधानमंत्री ने मतलब इसको ज़्यादा इसको तवज्जो नहीं दी और काफ़ी ज़्यादा नेग्लेक्ट किया है। पर प्रेजेंट सिनेरियो में हम लोग जानते हैं जो ऑनलाइन सबमिट हुआ उसमें उन्होंने ऑब्वियसली पार्टिसिपेट किया है, तो इस कारण से यहाँ पर रेलेवेंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है नाम का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री ने जो प्रीवियस दो नाम सबमिट हुआ, एक जो हुआ था वेनेजुएला में 2016 में और दूसरा जो हुआ था अजरबैजान में 2019 में, तो इसको इन्होंने अटेंड नहीं किया, ठीक है। तो इस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि काफ़ी नेग्लेशन एक तरह से रहा है और आपने बहुत सारे एडिटोरियल में पढ़ा भी होगा कि प्रधानमंत्री ने नाम के सबमिट्स में पार्ट नहीं लिया, तो एक तरह से नाम का जो रेलेवेंस है और नाम का जो प्रेजेंट वर्ल्ड में इसका जो एग्जिस्टेंस है यह खत्म होते चला आ रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आया था। पर अभी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक जो आया है इस कारण से यहाँ पे जो ऑनलाइन सबमिट हुआ तो एक तरह से वापस से इसका एक पावर फूका है और वही है कि अब हो सकता है कि नाम के रेलेवेंस को है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए। वही है कि इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखा जाए तो rationale for intensifying engagement with NAM बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये भी मैं आपको आगे समझाता हूँ कैसे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी प्रेजेंटली क्या हुआ है कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के आफ्टर मैथ में ऐसा माना जा रहा है कि अब एक नया ग्लोबल ऑर्डर बनने वाला है। तो आखिर ये नया ग्लोबल ऑर्डर कैसे बनने वाला? तो सबसे पहली चीज़ आप देख रहे हैं कि यूएसए की जो मतलब हालत है वो क्या कर रहा है, वो बहुत सारे ऐसे ऐसे स्टेप्स ले रहा है जो ऑब्वियसली बहुत सारे चेंजेस लाएगा। पहली चीज़ तो वो प्रोटेक्शनिस्ट एक तरह से पॉलिसीज़ को ज़्यादा प्रमोट कर रहा है। दूसरी चीज़ आप जानते हैं कि वो डब्ल्यू एच ओ से भी वहाँ पर अगर आप देखिएगा तो उनका फंडिंग रोक चुका है और हो सकता है कि वो पार्ट भी ना रहें, ठीक है। तो इस कारण से अगर आप नोटिस करिएगा तो यूएसए का जो मेन मोटिव है पहले हुआ करता था कि वो लीडरशिप प्रोवाइड करता था हर एक चीज़ में, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लीडरशिप अब वो एक तरह से नहीं प्रोवाइड करना चाहता है। अब चाइना के साथ भी वो एक तरह से प्रॉब्लम है, चाइना भी कोशिश कर रहा है कि वो हर एक चीज़ में आगे को बढ़ के आए, पर वही है कि यूएस के द्वारा और बहुत सारी अदर कंट्रीज़ के द्वारा वो काउंटर हो जाता है। प्लस चाइना का जो आइडियोलॉजी है वो थोड़ा मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी हो जाता है इन सब तरह के ऑर्गेनाइजेशन से अगर आप देखिएगा तो, क्योंकि ऑब्वियसली उनका हर बार का जो मोटिव रहता है वो रहता है कि किस तरह से असर्शन किया जाए, ठीक है, मतलब ऑब्वियसली लोगों के ऊपर में किस तरह से दबाव बना के अपना काम निकाला जाए, उनकी टेरिटरीज को हथियाया जाए। तो इस कारण से जो आफ्टर मैथ होने वाला है कोविड नाइन्टीन में, यहाँ पे एक नया ग्लोबल ऑर्डर बनने के पूरे चांसेस हैं। तो यहाँ पे ही आ जाती है बात कि चूंकि एक नया ग्लोबल ऑर्डर बन रहा है तो इस केस में हम, हम मतलब नाम का जो एक तरह से आप देखिएगा ये इंपॉर्टेंस वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ के सामने आ रहा है। अब हो क्या रहा है कि मैक्सिमम अगर आप देखिएगा तो मैक्सिमम नेशंस वो क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि वो इंडिपेंडेंट पोल बनाए इन ग्लोबल अफेयर्स, एक अपना अपना अलग अलग पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं इसी में इंडिया जो है मतलब नाम के साथ अगर और मतलब इस फोरम पे और भी ज़्यादा इंटरेस्ट शो करे और और भी ज़्यादा एक तरह से बातचीत करे तो वो बहुत ईजिली मोबिलाइज कर पाएगा सपोर्ट को वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, ठीक है। तो जैसा वो चाहेंगे वो उसी हिसाब से अपना अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो मोबिलाइज कर सकते हैं नाम के अंदर में जितने भी कंट्रीज़ हैं। और हम लोगों ने अभी ऑलरेडी कवर करके देख लिया है कि यूनाइटेड नेशन के बाद जो मैक्सिमम नंबर ऑफ कंट्रीज़ है वो नाम के अंदर में ही है, अराउंड 120, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल के तौर पे भी बताया है, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि नाम के अंदर में ही एक, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है वो बना सकते हैं अब रिगार्डिंग वेरियस थिंग्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि can make a difference to impending contention at World Health Assembly like reviewing W H O's performance during COVID nineteen crisis. तो यहाँ पे वही है कि अब हम लोग जानते हैं कि ये जो डब्ल्यू एच ओ का परफॉर्मेंस रहा है कोविड नाइन्टीन क्राइसिस को टैकल करने में, ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चनेबल रहा है। और बहुत सारे कंट्रीज जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखिएगा तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ये क्वेश्चन उठाते रहे हैं। तो यहाँ पे ये जो डब्ल्यू एच ओ का एक तरह से परफॉर्मेंस को असेस करने की बात है, तो ये वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में उठाया गया था। तो इसी चीज़ को एक, क्या हो सकता है कि इसी पॉइंट को यहाँ पे वर्ल्ड हेल्थ असेंबली वाले पॉइंट को नाम के अंदर में एक तरह से लाके और उसी के हिसाब से मतलब इंडिया जो है अपने हिसाब से वो अगर इंडिया को, इंडिया को अगर ये चाहे कि वो वर्ल्ड, वो मतलब डब्ल्यू एच ओ का परफॉर्मेंस असेस करवाना चाहे तो ऑब्वियसली वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एक तरह से इकट्ठा करके नाम की कंट्रीज़ के बीच में कंसेंसस बना सकता है। और फिर वही है कि चूंकि अब यही one, one third of the जो कंट्रीज़ हैं वो यूनाइटेड नेशंस में भी हैं, तो उनके थ्रू वो एक तरह से सपोर्ट मोबिलाइज करके अपने हिसाब से काम करवा सकता है। तो ये एक बहुत अच्छा खासा एग्जाम्पल आपको मिल गया। अब आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्वियसली रेलेवेंस के बारे में ही और भी चीज़ें बताई गई हैं। तो यहाँ पे नाम में नया इंटरेस्ट इसलिए भी इंपॉर्टेंट आ जाता है क्योंकि यह एक क्रिटिकल डिप्लोमेटिक फोरम की तरह है जिसमें इंडिया जो है अपना इंटरनेशनल इंटरेस्ट को एक तरह से शो कर सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ ज़रूरत है कि नाम को इस तरह से नहीं सोचना चाहिए कि वो एक एंटी वेस्टर्न आइडियोलॉजिकल क्रूसेड है, उस तरह का नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई आइडियोलॉजी की बात ही नहीं हो रही थी। यहाँ पे दो ब्लॉक्स के ब्लॉक्स का पार्ट नहीं बनने की बात है जिस कारण से नाम का फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो ये जो एंटी वेस्टर्न एक तरह से आइडियोलॉजिकल क्रूसेड की तरह से इसको माना जा रहा है, ये बिल्कुल गलत है। इंडिया जो है इसको अपने नेशनल इंटरनेशनल इंटरेस्ट के तौर पर यहाँ पे क्रिटिकल डिप्लोमेटिक फोरम की तरह इस्तेमाल जरूर कर सकता है। तो ये हो गया पॉइंट। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो प्रेजेंट सिनेरियो में वर्ल्ड को और विश्व को आप जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इंटरकनेक्टेड हो गया है और साथ के साथ इंटरडिपेंडेंट हो गया है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एक एरिया में अगर कोई भी सामान नहीं है और दूसरे एरिया में वो सामान नहीं है तो ऑब्वियसली उसका ट्रांसपोर्टेशन और एक तरह से ट्रेड वगैरह वो सारी डिपेंडेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। अब कोविड नाइन्टीन के केस में अगर आप देखिएगा तो हम लोग जानते हैं कि एक कंट्री में अगर रिसर्च हो रहा है या वैक्सीन बन रहा है तो दूसरी कंट्री को भी उसका फ़ायदा ज़रूर मिल सकता है अगर, अगर पीसफुल या फिर कोऑपरेटिव इन्वायरमेंट बना रहता है तो, ठीक है। तो आगे आप एक चीज़ यह भी देख सकते हैं कि यहाँ पे क्लाइमेट चेंज हो या इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो, टेररिज्म हो, रेडिकलाइजेशन हो, पॉवर्टी हो, पब्लिक हेल्थ इमरजेंसीज होती है, ये सारे चैलेंजेस जो हैं ये एक कोई भी कंट्री अकेले फेस नहीं कर सकती और अगर वर्ल्ड डिवाइडेड रहेगा तो इसको और भी अच्छे तरीके से फेस नहीं किया जा सकता। तो इसीलिए सॉलिडारिटी की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अ, यहाँ पे मतलब इंपॉर्टेंस है और यहाँ पे ज़रूरत है कि सारे कंट्री जो है वो एक साथ मिलके काम करें इस तरह ये जो चैलेंजेस है इसको फेस करने के लिए। और यही है यहाँ पे कि ना-, नाम जो है एक तरह का यहाँ पे, अ, क्रॉस सेक्टोरल चैलेंजेस को एक तरह से आइडेंटिफाई कर सकता है और उसी हिसाब से फिर इमीडिएट अटेंशन भी उसको दिया जा सकता है। तो यहाँ पे वही है कि नाम का आप देख सकते हैं क्योंकि वन ट्वेंटी कंट्रीज काफ़ी सारे कंट्रीज हुए ना, तो हो सकता है कि जैसे इसमें दो कंट्रीज हो गए जो कि एक तरह से टेररिज्म को फेस कर रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा कि ऑब्वियसली नाम के अंदर में एक कंसेंसस बनाया जा सकता है और उसी के बेसिस पे फिर टेररिज्म को टैकल भी किया जा सकता है या फिर जो भी उसके उससे रिगार्डिंग जो भी एक्शन लेना होगा वो भी लिया जा सकता है।
अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं जो आखिरी पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन में बताया गया है इसी चीज़ से रिगार्डिंग, तो यह है तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी वर्ल्ड में अगर आप देखिएगा तो नाम जैसा ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यह एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, ऐसा मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारे फीचर्स हैं जैसे democratic, effective, flexible, credible, transparent और रिप्रेजेंटेटिव एक तरह का ये ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो इसमें हम लोग जानते हैं कि काफ़ी सारे ऑर्गेनाइ-, काफ़ी सारे कंट्रीज़ हैं जो कि ऑब्वियसली मतलब एक तरह से बहुत सारे चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं, डिफरेंट टाइप के चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं, और साथ के साथ उनका अगर आप देखिएगा तो उनका कॉन्ट्रीब्यूशन भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से असेस भी किया जा सकता है। तो यही है कि इस तरह का जो एक तरह का मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है नाम, तो ये अभी प्रेजेंट सिनेरियो में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, और अगर कोऑपरेशन बन जाए इन सारे कंट्रीज़ में तो बहुत अच्छे तरीके से सारे चैलेंजेस को टैकल भी किया जा सकता है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें आप देखिएगा तो मेजर ब्लॉक्स जो है वो है नहीं इसमें, ठीक है। मेजर, मेजर ब्लॉक्स जैसे फॉर एग्जांपल यूनाइटेड स्टेट्स नहीं है, कनाडा नहीं है, और अगर यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे कंट्रीज़ नहीं है, रशिया नहीं है, तो इस तरह के बड़े कंट्रीज़ नहीं होने के कारण यहाँ पे जो छोटे छोटे कंट्रीज़ हैं और डेवलपिंग वर्ल्ड के कंट्रीज़ हैं वो अपने हिसाब से, अ, मिलकर चीज़ें डिसाइड कर सकते हैं और फिर उसी हिसाब से एक्शन लेंगे तो उनको ऑब्वियसली ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो ज़्यादा अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं यहाँ पे कि highlights of prime minister, prime minister's address to NAM, मतलब यहाँ पे जो हमारे प्रधानमंत्री ने जो एड्रेस दिया था नाम के अंदर में, तो उससे, उसके, उससे रिगार्डिंग क्या क्या Highlights है उसको भी एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो ये हमारे अगर आप देखोगे तो मेन्स पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये वाला पॉइंट। तो अब हम लोग प्रधानमंत्री का जो एड्रेस है उसको एक बारी एक तरह से यहाँ पे असेस कर लेते हैं। तो सबसे पहले चीज़ उन्होंने हाईलाइट जो किया है, अ, नाम के, नाम के रिगार्डिंग वो यह है कि उनका कहना है कि डेमोक्रेसी, डिसिप्लिन और डिसाइ-, डिसाइसिवनेस जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोग जो कोविड नाइन्टीन, अ, जो पैंडेमिक है इसको फाइट कर रहे हैं तो इसमें ज़रूरत है कि इसको एक तरह से पीपल्स मूवमेंट बनाएं। तो पीपल्स मूवमेंट बनाने के लिए डेमोक्रेसी, डिसिप्लिन और डिसाइसिवनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इनका साथ आना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बताया है कि अगर आप देखिएगा तो ये जो प्लेटफॉर्म है जिसमें देख सकते हैं कि सारे नाम कंट्रीज़ हैं, तो नाम कंट्रीज़ को इनका इन, एक तरह से इन्होंने आह्वान किया है, एक तरह से बोल सकते हैं कि जो भी, अ, मतलब पूल करें एक्सपीरियंसेस को, मतलब बहुत सारे कंट्रीज़ यहाँ पे इंक्लूडेड हैं, तो आप देख सकते हैं कि उनके, उन्होंने कुछ ना कुछ एक्सपीरियंसेस कलेक्ट किया होगा, किन्होंने बहुत अच्छे तरीके से टैकल किया होगा कोविड को और किन्होंने नहीं किया होगा। तो यहाँ पे इनका यही कहना है कि सारे नाम कंट्रीज़ मिलकर एक्सपीरियंसेस को पूल करें, जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं उनको पूल करें, किस तरह से उन्होंने क्राइसिस मैनेजमेंट प्रोटोकॉल्स बनाए हैं उसको पूल करें, और जो भी रिसर्च और रिसोर्सेज हैं उसको पूल करें, जिससे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक है जो उसको अच्छे तरीके से टैकल किया जा सके। फिर इन्होंने यह भी बोला है कि नाम को उन्होंने बताया है कि वर्ल्ड का मोरल वॉइस है, ठीक है, तो वर्ल्ड्स मोरल वॉइस है, और साथ के साथ इन्होंने बोला है कि इंक्लूसिव और कोऑपरेटिव ग्लोबल रिस्पांस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि नाम की कंट्रीज जो है वो एक तरह से जो भी फाउंडिंग प्रिंसिपल्स हैं इस मूवमेंट का उसके ऊपर काम करें। तो फाउंडिंग प्रिंसिपल्स ऑब्वियसली पंचशील वाला आपको ध्यान में होगा, और इसके अलावा जो फिडेल कास्ट्रो ने जो पर्पस बताया था उसको आप बिल्कुल ध्यान में रख सकते हो।
तो ये पार्ट आ गई, ये बात आ गई। अब इसके आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने बताया है, बहुत और भी चीज़ें बोली हैं कि जैसे एग्जांपल देख सकते हैं यहाँ पे कि टेररिज्म, फेक न्यूज़ और डॉक्टर वीडियोज़ जो हैं, इनका कहना है कि यह कम्युनिटी में डिवाइड, कम्युनिटी और कंट्रीज़ के बीच में डिवाइड क्रिएट करता है और एक तरह से डेडली वायरस की तरह ही है, ठीक है। तो इसको भी एक तरह से टैकल करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि कुछ एक लिमिटेशंस भी बताया है कि जो अभी एग्जिस्टिंग इंटरनेशनल सिस्टम है उसके लिमिटेशंस को इन्होंने पॉइंट आउट किया और इसलिए उन्होंने बोला कि इस तरह के इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि बहुत ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव और इंक्लूसिवनेस शो कर, शो करता है इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन, नाम टाइप के ऑर्गेनाइजेशन। तो इनका वही कहना है कि जितने भी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है वो एक तरह से उनकी नीड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाती है, क्योंकि वो डिफरेंट टाइप ऑफ मतलब जो, जो भी कंट्रीज़ हैं उनके पॉइंट को रखने का काम करता है और रिप्रेजेंटेशन अच्छी तरीके से शो करता है। तो इसके लिए भी इंपॉर्टेंट है कि जो लिमिटेशंस है उसको एक तरह से ख़त्म किया जाए। तो ये भी आ गया बात। अब आखिरी पॉइंट जो इन्होंने बोला है वह है कि ह्यूमन वेलफेयर को प्रमोट करना, और इसके अलावा यहाँ पे सबसे ज़्यादा पहली चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है और rather than economic growth alone. तो इनका यह कहना है कि मैक्सिमम कंट्रीज़ अगर आप देखिएगा तो वो इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर में ही फोकस करते आए हैं। तो इनका यही कहना है कि अब ह्यूमन ग्रोथ पे ज़्यादा फोकस फोकस करने की ज़रूरत है और प्रमोट करने की ज़रूरत है ह्यूमन वेलफेयर को, और यहाँ पे वही कि इकोनॉमिक ग्रोथ को ऊपर में ध्यान रखने की ज़रूरत मतलब ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे एक तरह से इन्होंने बोला है कि दोनों के बीच में एक तरह का बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, ठीक है। ह्यूमन वेलफेयर तो सबसे इंपॉर्टेंट है ही और इसके साथ में इकोनॉमिक ग्रोथ भी है, तो दोनों के साथ में अगर बैलेंस बनाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा रादर देन एक ही वन साइडेड अप्रोच रखने की जगह पे। और इसके अलावा इन्होंने बताया है कि इंडिया के इंडिया के इनिशिएटिव्स को इन्होंने हाईलाइट किया है कि किस तरह से हम लोग ह्यूमन वेलफेयर को ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पे कि हम लोगों का कंट्रीब्यूशन अभी प्रेजेंट में क्या क्या है। तो इंटरनेशनल डे ऑफ योगा, फिर इंटरनेशनल सोलर अलायंस, फिर coalition for disaster resilient infrastructure. तो इस तरह की चीज़ें जो हैं, इस तरह के इनिशिएटिव एक तरह से शो करते हैं कि किस तरह से हम लोग ह्यूमन वेलफेयर पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और सीधा खाली इकोनॉमिक ग्रोथ पर फोकस नहीं कर रहे हैं। तो ये रहा, ये पूरा हाईलाइट है जो कि मतलब प्रधानमंत्री ने जो एड्रेस किया था नाम में उससे रिलेटेड, और हम लोगों ने पूरे अच्छे तरीके से डिटेल में डिस्कस कर लिया। तो इसी के साथ हमारा जो यह जो नाम वाला टॉपिक है यह कवर हो गया है। और इसके बाद अब मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूँ, और मेरे ख्याल से आपका ये डिस्कशन आपको अच्छे तरीके से समझ में भी आया होगा, क्योंकि इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो हमारे लिए prelims पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अब मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूँ, फिर इस वीडियो को हम लोग रैपअप करेंगे। तो अब मैं आपको इस वीडियो का क्वेश्चन दे देता हूं। तो क्वेश्चन है consider the following statements regarding NAM, ठीक है। तो यहाँ पे वही है, रिगार्डिंग छूट गया है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, it was formed during the cold war as an organisation of states that did not formally align themselves with either the United States और Russia but sought to remain independent और न्यूट्रल, ठीक है। तो पहला पॉइंट आ गया। दूसरा स्टेटमेंट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि South Korea and Japan are is are its observer states. तो इन दोनों इन दोनों यहाँ पे जो स्टेटमेंट दिया है, इन दोनों स्टेटमेंट के बेसिस पे आपको करेक्ट ऑप्शन को चुनना है यहाँ पे, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन को यहाँ पे चुनना है। तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग रैप अप करते हैं।
तो इस वीडियो में हम लोगों ने जो NAM का जो टॉपिक है उसको हम लोगों ने अच्छे तरीके से डिस्कस कर लिया और हमारा ये टॉपिक खत्म हो गया। और अब हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा उसमें हम लोग तीन टॉपिक को एक बारी में ही पढ़ लेंगे, ठीक है, क्योंकि वो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं और उसको ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। तो इस वीडियो में जो इस वीडियो का के बाद हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो अभी मैं कोशिश करूँगा बना लेने का, और उसको हो सकेगा तो या तो कल के लिए शेड्यूल करूँगा या फिर हो सकेगा तो आज रात के लिए शेड्यूल कर दूँगा। तो आपका आईआर का जो टॉपिक है वो फिनिश हो जाएगा मई मंथ के मैगजीन से, ठीक है। इसके बाद मैं आपको फिर मैं आप मैंने आपको सोचा है ये, जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि जैसे polity खत्म हो गया है, Government Schemes खत्म हो गया है और आईआर भी खत्म हो जाएगा, तो ये तीन टॉपिक खत्म हो गए ना, तो ये तीन टॉपिक को मैं बाकी अप्रैल और मार्च वाले मैगजीन से भी खत्म करवा दूंगा। तो इससे होगा क्या कि आपका यह जो टॉपिक है ये पूरा प्रिपेयर हो जाएगा मई तक का, ठीक है। तो अब अगर मान लीजिए जैसे बारह बारह जुलाई आज हो गया, तो पाँच छः दिन में आपका जो मैगजीन नया आ जाएगा विजन का, तो फिर फिर क्या करूँगा मैं उस मैगजीन से भी उठा लूँगा जून वाले मैगजीन से, और फिर इन दोनों इन दो, जो तीन चार टॉपिक हैं इसको जो जो हमारा फिनिश हो चुका है उसको फिनिश पहले करवा दूंगा। तो इससे हो क्या जाएगा कि आपका एक टॉपिक जो है वो पूरा प्रिपेयर हो जाएगा। फिर उसके बाद जैसे ही ये हमारा पूरा कवर हो जाएगा तो फिर उसके बाद इकोनॉमी और इसी तरह से बाकी भी को उठा के एक एक करके कंप्लीट करवा लेंगे। तो इससे होगा कि आपका एक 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 टॉपिक अगर फिनिश होते जाएगा ना तो उससे आपका एटलीस्ट जो यह कॉन्फिडेंस है वो भी बना रहेगा, ठीक है। तो मेरा अप्रोच यही रहेगा, मेरे ख्याल से ये सही भी अप्रोच है। और रही बात सप्लीमेंट्री मैगजीन की, तो जो भी मैंने मैंने टॉपिक्स अभी दिखाए हैं आपको और मैगजीन जो करवा रहा हूँ मैं, इसी से टॉपिक उठा के उन्होंने बनाया हुआ है सप्लीमेंट्री मैगजीन में, कोई भी एक्स्ट्रा डिटेल्स उन्होंने नहीं डाला है, बिल्कुल सेम टू सेम है। तो मैं क्या करूँगा कि जो भी टॉपिक्स वहाँ पर सप्लीमेंट्री मैगजीन वाला है उसका मैं एक तरह से कंबाइन करके स्प्लिट मार्कर और जो भी वीडियोस हैं उसको कंबाइन करके आपको वो दे दूंगा, जिससे आपका सप्लीमेंट्री मैगजीन एक या दो वीडियो का पार्ट में, जैसे आईआर है तो आईआर में टोटल छः या सात टॉपिक्स हैं, तो वो छः या सात टॉपिक्स के लिए दो वीडियो का उसको मैं स्प्लिट करके ज्वाइन कर दूंगा और आपका वो सप्लीमेंट्री का वो टॉपिक एक तरह से कवर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि रिडंडेंसी नहीं करने की जरूरत है, एक बार ऑलरेडी पढ़ा दिया तो फिर उसको वापस से क्यों ही पढ़ाना है, ठीक है। तो ये भी आपके लिए सही रहेगा मेरे ख्याल से। तो चलिए अब इस वीडियो को फिनिश करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। So thank you so much for watching.